Madhya Pradesh में आज से जन सुनवाई शुरू होगी। जी हां, सत्रह महीने के बाद ये जन सुनवाई शुरू हो रही है। विभिन्न दफ्तरों में शिकायतें अधिकारी सुनने वाले हैं। कोविड गाइडलाइन के पालन के साथ ये जन सुनवाई शुरू होगी। तो सत्रह सत्रह महीने बाद जन सुनवाई जो है वो शुरू होने वाली है। शब्बीर ज्यादा जानकारी के साथ लगातार बने हुए हैं। शब्बीर, सत्रह महीने बाद Madhya Pradesh में जन सुनवाई शुरू होने वाली है और जन सुनवाई को लेकर हालांकि ये तय किया गया है कि कोविड गाइडलाइन का पालन जरूर किया जाएगा। क्या व्यवस्थाएं इसको लेकर की गई हैं?
देखिए, आम जनता के लिए राहत की खबर राहत की खबर यह है कि सीएम शिवराज सिंह चौहान ने कुछ साल पहले जनसुनवाई का ऐलान किया था और महापौर से लेकर तमाम अधिकारी, चाहे कलेक्टर हो, कमिश्नर हो या फिर पुलिस विभाग के अधिकारी हो, वो जनसुनवाई लगाते थे।
हम्म
और इस जनसुनवाई में जो भी पीड़ित होता था या फिर किसी तरह की उसको दिक्कत होती थी, वो जनसुनवाई में पहुंचता था और कलेक्टर या कमिश्नर के सामने अपनी परेशानी रखता था, अधिकारियों के सामने अपनी परेशानी रखता था और तत्काल वहां पर हल कर दिया जाता या फिर कुछ दिनों का समय दिया जाता था कि आपकी परेशानियों को हल कर दिया जाएगा। लेकिन कोविड गाइडलाइन, कोविड के लगातार केसेस बढ़ते जा रहे थे, बड़ी संख्या में जो जनसुनवाई होती थी वहां पर भीड़ उमड़ती थी, थी। इसी बात को ध्यान में रखते हुए सरकार ने फैसला लिया था कि जितनी भी जनसुनवाई Madhya Pradesh में चलाई जाती है उसको बंद किया जा रहा है। लेकिन सत्रह महीने के बाद फिर से जनसुनवाई की शुरुआत होने जा रही है, यानी आम जनता को फिर से जो परेशानियां आती थी उसका तत्काल प्रभाव से वहां पर निराकरण कर दिया जाएगा।
हम्म
आ, एक और निर्देश दिए गए हैं इस दरमियान कि आपको कोविड गाइडलाइन का पूरी तरह से पालन करना होगा। जो भी मास्क लगाकर आएगा तभी उसको जनसुनवाई में आने की इजाज़त दी जाएगी, सैनिटाइज करना होगा, थर्मामीटर से जांच की जाएगी तभी इजाज़त दी जाएगी। यानी फोकस पूरा यही रखा गया है कि कोविड गाइडलाइन की धज्जियां ना उड़े, क्योंकि हम देख रहे हैं कि Madhya Pradesh में कोविड ज़रूर कम हो रहा है लेकिन गाइडलाइन का पालन नहीं हो रहा है, उसको लेकर सख्ती भी बढ़ती जा रही है।
हम्म हम्म
एक तरफ स्कूल भी खोल दिए गए, जनसुनवाई भी शुरू हो गई, तो धीरे धीरे जो जिंदगी बेपटरी हो गई थी मध्य प्रदेश में कोविड के बढ़ते संक्रमण के कारण, तो फिर से जिंदगी पटरी पे लौट रही है।
बिल्कुल बिल्कुल, यानी कि एक तरफ तो लोगों के लिए राहत वाली खबर है कि जनसुनवाई शुरू हो रही है, अपनी समस्याओं को लेकर वो अधिकारियों के पास जा सकते हैं।
और यही ये कह सकते हैं कि आज से जनसुनवाई।
जनसुनवाई चूंकि शुरू हो रही है सत्रह महीने बाद वहीं, लेकिन दूसरी तरफ निर्देश ये जरूर दिए गए हैं कि कोविड गाइडलाइन का पालन जरूर करना होगा। शब्बीर, बहुत शुक्रिया आपका जानकारी देने के लिए।